Hello dear students, very welcome back in Desi Kaksha. और आप लोग कैसे हैं डियर? आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, है ना डियर? तो कुछ लोग ऐसी अफवाहें फैला रहे हैं कि Navodaya विद्यालय का Syllabus बदल गया है। Navodaya विद्यालय में जो बच्चे पेपर देने जाने वाले हैं उसके लिए Syllabus बदल गया, तो बिल्कुल ये बात गलत है डियर। ओके, क्योंकि Navodaya विद्यालय ने जो सर्कुलर जारी किया है उसमें बाकायदा मैंने उसकी साइट से ही ये सारी चीज़ें डाउनलोड आप लोगों के लिए कर ली हैं। आप इसमें बाकायदा देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है कंपोजिशन ऑफ द टेस्ट, यानी कि आपसे क्या-क्या पूछा जाने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डियर, पहले की तरह ही मेंटल एबिलिटी जो है, यानी कि मानसिक योग्यता परीक्षा जो है वो आपका 40 क्वेश्चन आने वाला है और ये 40 क्वेश्चन आपको 50 नंबर दिलाएगा। ये 40 क्वेश्चन आपको 50 नंबर दिलाएगा और ये 50 है ना, ये 40 क्वेश्चन आपको 60 मिनट में करने होंगे, यानी कोई, यानी कि इसके लिए आपको एक घंटे का मौका दिया जाएगा। उसकी, उसके बाद डियर आपको आता है अरिथमेटिक टेस्ट आपका होगा। अरिथमेटिक टेस्ट का मतलब ये हुआ डियर कि अंक गणित का आपका टेस्ट होगा, जिसमें आपको 20 क्वेश्चन दिए जाएंगे और वो 20 क्वेश्चन आपके 25 मार्क्स के रहेंगे और इसके लिए आपको दिया जाएगा डियर 30 मिनट। कितना दिया जाएगा डियर? 30 मिनट। ओके, उसके बाद आपका लैंग्वेज टेस्ट होगा। लैंग्वेज टेस्ट के बारे में आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी कि उसमें जो भी स्टेट, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो उस स्टेट के लिए जितनी लैंग्वेज है उसमें से कोई एक लैंग्वेज जो आप सिलेक्ट करके रखे होंगे उस, उस लैंग्वेज में आपको पैराग्राफ दिया जाएगा, गद्यांश दिया जाएगा और उस गद्यांश से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो उन क्वेश्चंस का जो नंबर होगा वो होगा डियर 20। 20 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और वो 20 क्वेश्चन आपके 25 मार्क्स के होंगे। इसके लिए आपको मिल रहे होंगे आधे घंटे, यानी कुल मिला के आपका पेपर डियर कितने 80 क्वेश्चंस का आपका पेपर होगा। 100 नंबर में वो क्वेश्चन पेपर आपका डिजाइन किया जाएगा और इसके लिए आपको मिल रहे होंगे कितना डियर, 2 घंटे। ओके, तो मेरे ख्याल से ये भी इंफॉर्मेशन आपको बिल्कुल क्लियर हुई होगी कि कोई भी Syllabus में चेंजिंग नहीं हुई है, सारा का सारा पैटर्न वही है कि आपको मेंटल एबिलिटी 40 क्वेश्चंस की, अरिथमेटिक आपको 20 क्वेश्चंस और लैंग्वेज में आपके 20 क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिनके मार्क्स आपके 50, 25, 25 हैं। टोटल मार्क्स आपका 100 हो रहा है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 80 हैं। ओके डियर, तो बिल्कुल पुराना ही पैटर्न है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको एडिशनल टाइम भी दिया जाएगा डियर। यहाँ पे देखिए, additional time of 40 minute will be allowed for ये, ये एक्चुअली वो दिव्यांग स्टूडेंट जो होते हैं डियर, ये उनके लिए है। ओके, हाँ, तो बिल्कुल, और आप बिल्कुल टेंशन ना लें, ये आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं होने वाला है। ये आपको पेपर मिलेगा, उस पेपर में ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और आपको ओ एम आर पे फिलिंग करना होगा। जैसा कि आप सारे लोग जानते हैं कि आपको पेपर दिया जाता है, पेपर के बाद आपको ओ एम आर दिया जाता है और इस तरीके से आप ओ एम आर फिलिंग करते हैं। जो क्वेश्चन सही रहता है उसको आप क्या कर देते हैं, उसको आप बबल कर देते हैं इस तरीके से। ओके डियर, हाँ, तो इसमें ये दिखाया है। अगली वीडियो हम आपके लिए ये लाने वाले हैं कि आपको रीजनिंग में क्या-क्या पढ़ के जाना है, आपको हिंदी में या लैंग्वेज में आपको किस तरीके की प्रैक्टिस करनी है और आपको मैथमेटिक्स में कैसी प्रैक्टिस करके जाना है, जिससे कि, जिससे कि आपका पेपर बेहतरीन हो और आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाए। ओके डियर, तो बिल्कुल Navodaya विद्यालय की किसी भी जानकारी को पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अपनी तैयारी को ज़बरदस्त करने के लिए आप इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ाया जाता है, यानी आपको पढ़ाने का कोई चार्ज यहाँ पे नहीं लिया जाता है। बहुत सारे बच्चे अब तक इस चैनल से पढ़कर अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर चुके हैं, तो आप भी कर सकते हैं। ओके डियर, मुझे लगता है मेरा मैसेज आप तक पहुँचा होगा। तो ऐसे ही आप बिल्कुल बने रहिए और ज़बरदस्त अपनी तैयारी करते रहिए। ओके डियर, तो ठीक है, हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नए कॉन्सेप्ट और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए okay, tata, bye bye, love you all, जय हिंद।